इसे लगाने के बाद फेस पे दोबारा से बाल आएगा नहीं, क्योंकि इसमें कुछ सामग्री हम ऐसा डाले हैं जो Facial Hair के ग्रोथ को स्टॉप करेगा, दोबारा से बाल नहीं आएगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? खूबसूरत स्किन की चाहत हम सभी की होती है कि हमारा स्किन खूबसूरत दिखे, जहां भी जाएं हम सबसे अलग दिखें। लेकिन फेस पे कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है जो कि पूरी तरह से खूबसूरती को खराब कर देता है। उनमें से एक कॉमन समस्या है Facial Hair, अनवांटेड हेयर। ये इतना ज़्यादा परेशान कर देता है कि पीछा ही नहीं छोड़ता है, चाहे हम अपने फेस पे कुछ भी लगा लें लेकिन दोबारा से इसकी ग्रोथ आई जाती है। तो इस वीडियो में जो उपाय आप लोग को बता रही हूँ, ये Facial Hair को भी साफ करेगा और उसके ग्रोथ को भी रोकेगा, दोबारा से बाल बिल्कुल भी आपके फेस पे नहीं आएगा, इतना मैं आपको गारंटी दे रही हूँ। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि इसे किस तरीके से बनाना है। उससे पहले आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप पूरी जानकारी लेकर नहीं जाएंगे, फिर इसे बनाकर लगाएंगे, फिर वो काम नहीं करेगा। तो इसके बारे में कम से कम आप पूरी जानकारी ले लीजिए, ये वीडियो आपके बड़े काम आ सकता है, खास करके अगर आप Facial Hair से परेशान रहती हैं तो। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए किन किन इंग्रेडिएंट की हमें ज़रूरत पड़ेगी, वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा। इसे बनाने के लिए सबसे पहले इस बाउल में हम लिए हैं कॉर्नफ्लोर यानी कि भुट्टे का आटा, आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। इस रेमेडी को बहुत सारे लोगों ने ट्राई किया है और उनका यही कमेंट आता है कि दीदी मेरे फेस पे दोबारा से बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, बाल बहुत कम आ रहा है। तो मैं सोची हूँ कि इसके बारे में एक और वीडियो आप लोग के साथ क्यों ना शेयर किया जाए। इसके पहले भी मैं इस वीडियो को शेयर की थी और आप लोग को बहुत पसंद आया था, इस पे आप लोग का इतना प्यार मिला था। और यकीन मानिए फ्रेंड, वो रेमेडी इतनी अच्छी थी, इतनी आसान थी कि मतलब क्या ही मैं बोलूँ, जितना भी मैं उसका तारीफ करूँ उतना कम है। तो मैं सोची हूँ कि उस टॉपिक पर एक और वीडियो क्यों ना शेयर किया जाए। तो हम यहाँ पे लिए हैं एक चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर यानी कि भुट्टे का आटा। दूसरी इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे ले रहे हैं गुलाब जल, ठीक है जी। आपको इसमें ऐड कर देना है दो से तीन चम्मच भर के गुलाब जल। गुलाब जल जो होता है पोर्स को टाइट करता है, हमारे फेस पे जो बड़े-बड़े गड्ढे होते हैं ना, उसे वो टाइट करता है। Facial Hair जब हम साफ करते हैं तो वहाँ का पोर्स ओपन हो जाता है, तो सिंक करता है, उसे टाइट करता है ताकि दोबारा से बाल ना आए। गुलाब जल का यही रोल है, बालों के ग्रोथ को ये रोकता है। तो हम यहाँ पे गुलाब जल लिए हैं दो से तीन चम्मच भर के और इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच ऐड किए थे कॉर्नफ्लोर, ठीक है जी। तीसरी इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं कॉफ़ी, जो कि हम सभी का फेवरेट होता है। कॉफ़ी पीने के तो सभी शौकीन होते हैं, पर फेस पे लगाने का तरीका बहुत कम लोगों को ही पता होता है। और इस तरीके से कॉफ़ी का यूज कर लेती हैं तो आपके फेस पे ग्लो भी आएगा और Facial hair को इंस्टेंट साफ भी करेगा। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा ही आधा स्पून से कम ही कॉफ़ी पाउडर लिए हैं। आप लोग से रिक्वेस्ट कर रही हूँ इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, क्योंकि आप लोग थोड़ा बहुत वीडियो स्किप कर करके देखते हैं, बाद में उसे बनाकर लगाते हैं। तो जो आप लोग कमेंट करते हैं मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगर आप वीडियो पूरा देख के जाते हैं तो फिर आपको कमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो भी रेमेडी मैं शेयर करती हूँ उस पर मुझे हंड्रेड परसेंट विश्वास होता है, यूज किया हुआ घरेलू नुस्खा होता है, तभी जाके आप लोग के लिए वीडियो में शेयर करती हूँ। तो पूरी जानकारी लेकर के जाया करिए। इसमें हम ऐड कर रहे हैं पाँच से छः बूंद बादाम का तेल। आप इसके जगह पे नारियल तेल भी ले सकती हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा सा हमें ऑयल चाहिए, क्योंकि ये जो भुट्टे का आटा होता है फेस पे बहुत ज़्यादा चिपक जाता है, ये काफ़ी ज़्यादा चिकना होता है, तो फेस पे लगाने के बाद वो चिपक जाता है, निकालना थोड़ा मुश्किल होता है। इसमें आप ऐड कर दीजिएगा पाँच से छः बूंद कोई भी ऑयल जो आपका फेवरेट हो। बहुत सारे लोगों की स्किन को कुछ नहीं सूट करता है, तो किसी के फेस पे कुछ नहीं सूट करता है। जैसे कोकोनट ऑयल बहुत सारे लोग अपने फेस पे नहीं लगाते हैं, उनको ऐसा लगता है कि बाल आता है, बालों की ग्रोथ बढ़ती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अगर सही तरीके से लगाएंगी तो आपके फेस पे ग्लो भी आएगा और बहुत सारे उसके फायदे भी हैं। अब इसे हमें स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपके स्किन को सूट करता हो तो आप इसमें चुटकी भर फिटकरी भी डाल सकती हैं, ठीक है जी। वैसे मेरे स्किन को सूट करता है, मैं लगाती हूँ, लेकिन Facial hair का ग्रोथ बहुत ज़्यादा कम हो गया है, जिसकी वजह से मैं इसमें फिटकरी नहीं ले रही हूँ। पर अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा बाल है तो आप इसमें फिटकरी ज़रूर ऐड करिएगा, ठीक है जी। तो चलिए जी अब देख लेते हैं कि इसे फेस पे लगाना कैसे है। तो लगाने से पहले फेस को क्लीन करना मत भूलिएगा, क्योंकि फेस क्लीन रहेगा तभी जाके ये काम करेगा। इसे बनाकर आप दो मिनट के लिए रख दीजिएगा ताकि थोड़ा सा ये सेट हो जाए। जब आप इसे दो से तीन मिनट के लिए रखेंगी तो काफ़ी ज़्यादा चिकना हो जाएगा, ठीक है, और थोड़ा सा फूल भी जाएगा। तो इस रेमेडी को हम उस एरिया पे लगा रहे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा बाल हम महिलाओं को परेशान करता है, दाढ़ी मूछ की तरह दिखता है। तो हम दोनों तरफ साइड में लगा ले रहे हैं और अपर लिप्स पे भी थोड़ा बहुत बाल होता है। अगर आपके पूरे चेहरे पे बालों की ग्रोथ है, बहुत ज़्यादा Facial hair है या तो बहुत ज़्यादा रोआ है, छोटे-छोटे बाल हैं, तो पूरे फेस पे लगा लीजिएगा, ठीक है जी। फिलहाल मेरे पूरे फेस पे बालों की ग्रोथ नहीं है तो इसलिए मैं सिर्फ अपर लिप्स पे ही लगा रही हूँ, दोनों तरफ साइड में, क्योंकि यहीं पे थोड़ा बहुत बाल तो सभी के होते हैं और इसे मेरा भी थोड़ा बहुत है, बहुत कम है, बालों की ग्रोथ नहीं है। तो अभी मैं इसे लगा ले रही हूँ। इसे आपको लगाकर कब तक छोड़ना है, बहुत सारे लोगों के दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि इसे लगाकर कब तक छोड़ना है और वीक में कितनी बार लगाना है। तो देखिए मैं ये भी आप लोग को बता दे रही हूँ, इसे लगाकर आपको पूरी तरह से सुखा लेना है, 80 से 90 परसेंट ड्राई कर लीजिएगा और इसे आपको वीक में दो बार लगाना है, ठीक है। दो से तीन दिन का गैप दे के वीक में मतलब दो बार लगाइएगा। जब आप लोग को टाइम मिले इसे बना करके लगा लीजिएगा। और मौसम भी थोड़ा सा चेंज हो गया है, मुश्किल से 10 से 15 मिनट में सूख भी जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो अभी मैं इस रेमेडी को अच्छे से लगा ले रही हूँ, पूरे फेस पे नहीं लगा रही हूँ। अगर आप टीनेज में हैं और आपके Facial hair बहुत परेशान करता है आपको, तो फिर आप इस रेमेडी को बना करके लगाइएगा ज़रूर, आपको बहुत अच्छा ये रिजल्ट देगा। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि बच्चों का स्किन थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, तो बच्चों की स्किन पर हम लोग कुछ भी नहीं लगा सकते, मतलब बहुत सोच समझ के हमें रेमेडी खोजनी पड़ती है। पर ये रेमेडी आप अपने बच्चों के फेस पे भी लगा सकती हैं, बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि इसे लगा करके मैं सिर्फ 10 मिनट के लिए ही छोड़ी थी और मौसम काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया है मेरे तरफ, तो 10 मिनट में पूरी तरह से सूख गया है। तो अब इसे हम किस तरीके से निकालने वाले हैं, तो मसाज करेंगे तो ये निकल जाएगा, क्योंकि इसमें हम थोड़ा सा बादाम का तेल ऐड किए थे तो थोड़ा सा ये चिकना हो गया है। तो मसाज करने से आराम से ये रिमूव हो जाता है और बालों को साथ में लेके निकलता है। 10-15 मिनट के लिए जब आप इसे अपने फेस पे छोड़ेंगी तो ये बालों के जड़ों में जाएगा, तो उससे क्या होगा कि जो बालों का जड़ है बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगा, बालों के ग्रोथ को ये रोकेगा। इसमें जो हम गुलाब जल लिए हैं वो पोर्स को टाइट करेगा, तो दोबारा से बाल वहाँ पे आएगा ही नहीं। तो ये सभी मिल के हमारे Facial hair को हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। जो भी इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे लिए हैं हमारे Facial hair पे काम करता है। तो अच्छे से इसे हम मसाज करके निकाल ले रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से मसाज मैं कर रही हूँ। बालों के अपोजिट डायरेक्शन में मसाज करिएगा। एक एक स्टेप मैं इसलिए आप लोग के साथ शेयर करती हूँ ताकि बाद में आपको कमेंट करके पूछना ना पड़े। पर आप लोग कमेंट करते ही हैं कि ये कैसे बनाना है, इसमें क्या हम मिक्स कर सकते हैं, इसमें हम कुछ स्किप कर सकते हैं। तो देखिए पूरी जानकारी मैं आप लोग को देती हूँ, आप लोग खुद वीडियो स्किप कर करके देखते हैं तो उसमें मेरी गलती तो नहीं ना है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखा करिए, पूरी जानकारी ले करके जाइए। उसके बाद देखिए आपके फेस पे कितना अच्छा रिजल्ट उसका आता है। इन करके आप लोग को रिजल्ट दिखा रही हूँ, आप लोग खुद देख सकते हैं बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आता है। और आपके फेस के जो बाल है एक बार में काफ़ी सारा हट भी जाएगा। बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है और फेस पे दाना भी नहीं निकलता है। जो इसमें हम गुलाब जल लिए हैं ना, वो फेस पे दाना भी नहीं निकलने देता है। अगर इस रेमेडी को लेकर के आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, उसका रिप्लाई मैं ज़रूर करूंगी। अगर जो भी इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे लिए हैं इसमें से कुछ भी आपकी स्किन को ना सूट करता हो तो फिर आप इसमें कुछ भी स्किप मत करिएगा, दूसरी रेमेडी आप ट्राई कर सकती हैं, पर इसमें कुछ भी आप स्किप मत करिएगा, क्योंकि इसमें तीन से चार इंग्रेडिएंट पड़ा है, अगर उसमें भी आप स्किप कर देंगी तो फिर एक काम नहीं करेगा। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा, दूसरी रेमेडी आप यूज कर सकती हैं। वैसे मेरे चैनल पर आपको बहुत सारा वीडियो इस टॉपिक पे मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे चेकआउट कर लीजिएगा। बहुत अच्छी अच्छी होम रेमेडी आप लोग के साथ में शेयर की हूँ। तो क्लीन करके दिखा रही हूँ, रिजल्ट आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा फेस पे ग्लो आया है और स्किन काफ़ी ज़्यादा साफ भी लग रहा है। हर बार की तरह वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।